नमस्कार साथियों, welcome आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे लंका प्रीमियम लीग का एलिमिनेटर मुकाबला जो खेले जाने वाला है Colombo Strikers versus Kandy Falcons के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 18 जुलाई को खेले जाने वाला है, 7:30 पर मैच स्टार्ट होगा प्रेमादासा क्रिकेट स्टेडियम कोलंबो श्रीलंका की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच की हमारी फैंटेसी टीम किस प्रकार से होनी चाहिए, कौन सा खिलाड़ी दोस्तों हम ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन लगा के चलें, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में वॉइस कैप्टन होना चाहिए, कितने ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दोस्तों colombo strikers की तरफ से देखने को मिलेंगे और कितने ट्रम्प प्लेयर दोस्तों कैंडी फाल्कन की टीम से देखने को मिलेंगे। दो ऐसे खिलाड़ी हैं जो जिनका बहुत ही लो सिलेक्शन आपको देखने को मिलेगा colombo strikers की टीम से और हम उनको अपनी फाइनल ग्रैंड लीग टीम में ट्राई करने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों अगर बात करें कैंडी फाल्कन की टीम की तरफ से तो यहां से दोस्तों चार ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका सिलेक्शन आपको सबसे ज्यादा हाई देखने को मिलेगा और हम उन खिलाड़ियों के ऊपर रिस्क लेके चलेंगे ग्रैंड लीग टीम में। तो कैसे दोस्तों आज के मैच की हमारी फैंटेसी टीम होनी चाहिए, मिनी ग्रैंड लीग टीम कैसे बना के चलनी है, ग्रैंड लीग की टीम कैसे बना के चलनी है और स्मॉल लीग की टीम का कॉम्बिनेशन हम कैसे ट्राई करें, तो पूरी जानकारी दोस्तों आपको वीडियो के अंदर मिलने वाली है। और इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूं एक जबरदस्त ऑफर जो पूरी फैंटेसी की दुनिया में आपको कहीं और नहीं मिलेगा। मतलब दोस्तों एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरे 5 मेगा कॉन्टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हो, वो भी सिर्फ 1 रुपए में। जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखते चलना, वीडियो को दोस्तों लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। बात करेंगे सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में कि प्रेमादासा क्रिकेट स्टेडियम कोलंबो श्रीलंका की जो पिच है वो कैसी है, बैटिंग पिच है या फिर दोस्तों यहां पर बॉलिंग ऑर्डर अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, क्योंकि पिच काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी के हिसाब से फाइनली GL plus SL का कॉम्बिनेशन बना के चलेंगे। तो पिच दोस्तों यहां से आपको बैलेंस्ड पिच देखने को मिलेगी। टोटल इस पिच पर 51 T20 मुकाबले खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम ने 27 मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 24 मुकाबले दोस्तों अभी तक इस पिच पर विन किए हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो जो टीम दोस्तों पहले बैटिंग करती है उसका एवरेज स्कोर लगभग 150 के करीब आपको देखने को मिल सकता है। सबसे ज्यादा स्कोर दोस्तों यहां पर कैंडी फाल्कन की टीम ने बनाया था और सबसे ज्यादा स्कोर दोस्तों यहां पर जो इस पिच का है 222 रन का, जो कि कैंडी फाल्कन की टीम ने बनाया हुआ है। सबसे कम स्कोर दाबुला सिक्सर का है, ओनली 69 रन पे ऑल आउट है। अब बात करेंगे दोस्तों बॉलिंग के बारे में, जो कि लास्ट के जो जितने भी T20 मुकाबले लंका प्रीमियम लीग के मुकाबले इस पिच पर खेले गए हैं, रिसेंट के 5 मुकाबले, उसमें पेसर्स को कितनी विकेट मिली है और स्पिनर्स को कितनी विकेट मिली है। तो बॉलिंग की बात करेंगे, लास्ट के जो 5 मुकाबले यहां पर खेले गए थे उसमें दोस्तों पेसर्स को 34 विकेट और स्पिनर्स को दोस्तों 33 विकेट मिली है। यानी कि स्पिनर्स के अकॉर्डिंग भी सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो, पेसर्स भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वनिंदु हसरंगा का सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा कैप्टन प्लस वॉइस कैप्टनसी में, क्योंकि वो खिलाड़ी दोस्तों कंप्लीट तो 4 ओवर करवाएगा। प्लस में बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो बैटिंग से भी रिसेंट में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस किया हुआ है।
उसके साथ स्कोरिंग पैटर्न 150 से नीचे 27 बार स्कोर है, 150 170 के बीच में 10 बार स्कोर है, 170 190 के बीच में 9 बार स्कोर है, 190 से ऊपर इस पिच पर दोस्तों अभी तक 5 बार स्कोर देखने को मिला है। बात कर लेते हैं रिसेंट मुकाबलों के बारे में। रिसेंट 2024 में लंका प्रीमियम लीग के रिसेंट के जो 4 T20 मुकाबले खेले गए हैं उसमें दोस्तों पेसर्स को कितनी विकेट मिली है और स्पिनर्स को कितनी विकेट मिली है। तो रिसेंट में दोस्तों Dambulla Sixer versus Colombo Strikers के बीच में मुकाबला खेला गया था और यहां पर colombo strikers की टीम ने दोस्तों चेस करते हुए ओनली 95 रन का टारगेट रखा था। 95 रन पे ऑल आउट। इस मैच में 5 विकेट स्पिनर्स को मिली थी, 11 विकेट दोस्तों पेसर्स को। उसके बाद Galle Marvel versus Colombo Strikers के बीच में मुकाबला खेला गया और यहां पर चेस करते हुए colombo strikers की टीम ने मैच को विन किया। 6 विकेट स्पिनर्स को, 7 विकेट दोस्तों पेसर्स को मिली थी। उसके बाद Kandy Falcon versus Dambulla Sixer के बीच में मुकाबला खेला गया, 9 विकेट स्पिनर्स को, 4 विकेट दोस्तों पेसर्स को। और इस पिच का जो सबसे हाईएस्ट स्कोर है वो दोस्तों कैंडी फाल्कन की टीम ने बनाया हुआ है, वो भी रिसेंट 2024 वाले लंका प्रीमियम लीग के सीजन में। उसके साथ यहां पर Jaffna Kings versus Colombo Strikers के बीच में मुकाबला खेला गया। इस मैच में दोस्तों 4 विकेट मिली थी स्पिनर्स को और 6 विकेट दोस्तों मिली थी यहां पर पेसर्स को। तो रिसेंट के मैचों के अकॉर्डिंग बात करें तो रिसेंट में दोस्तों यहां पर पेसर्स भी काफी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, उसके साथ साथ स्पिनर्स भी काफी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। जो भी हम unique grand league team, final fantasy team का कॉम्बिनेशन बना के चलेंगे उसमें दोस्तों पेसर्स भी इंपॉर्टेंट होंगे, प्लस में स्पिनर्स काफी ज्यादा परफॉर्मेंस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि हम कैसे ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं, वो भी 1 रुपए में। तो दोस्तों 18 जुलाई को जो मुकाबला खेले जाने वाला है Colombo Strikers versus Kandy Falcon के बीच में, तो मैच से पहले दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आज ही डाउनलोड करें My11Circle application और रजिस्टर करने के 1 घंटे से पहले अगर आप दोस्तों इस पे अपनी फाइनल फैंटेसी टीम बनाते हो तो आपकी जो एंट्री फीस है वो देखने को मिलेगी सिर्फ 1 रुपए में, और 1 रुपए में दोस्तों आप विन कर सकते हो आईफोन 15। फटाफट से दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से My11Circle application download कर लेना, क्योंकि यहां पर दोस्तों आपको काफी जबरदस्त ऑफर देखने को मिलते हैं और 1 रुपए में दोस्तों आप यहां पर मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। इसके साथ साथ दोस्तों My11Circle application दे रही है 20% एक्स्ट्रा कैशबैक, यानी कि अगर आप पहली बार यहां पर डिपॉजिट करोगे तो आपको 20% एक्स्ट्रा कैश देखने को मिलेगा। यानी कि अगर आप 200 रुपए इस एप्लीकेशन में डिपॉजिट करते हो तो 240 देखने को मिलेंगे, 500 करते हो तो 600 मिलेंगे, 1000 करते हो तो 1200 देखने को मिलेंगे। और इसके साथ साथ 1500 रुपए का welcome bonus भी दोस्तों My11Circle application की तरफ से आपको देखने को मिल जाएगा। फटाफट से दोस्तों My11Circle application जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि आज के मैच में दोस्तों हमें आईफोन 15 विन करके जाना है। तो मैं तो दोस्तों अपनी फाइनल फैंटेसी टीम इसी एप्लीकेशन पे बनाने वाला हूं, क्योंकि 1 रुपए में दोस्तों आईफोन 15 मिलने वाला है। आप भी दोस्तों जरूर डाउनलोड कर लेना, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और मेरा रेफर कूपन जरूर यूज कर लेना। बात कर लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड के अनुसार कि कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, हेड टू हेड में किस प्रकार का परफॉर्मेंस है। तो लास्ट के जो 10 मुकाबले दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं उसमें दोस्तों colombo strikers की टीम ने 8 मुकाबले विन किए हैं, कैंडी फाल्कन की टीम ने 2 मुकाबले विन किए हैं। रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो 5 में से 2 ही मुकाबले दोस्तों अभी तक रिसेंट में कैंडी फाल्कन की टीम ने जीते हुए हैं। अगर बात करें colombo strikers की तरफ से तो रिसेंट के 5 में से 2 ही मुकाबले दोस्तों अभी तक इस टीम ने भी विन किए हैं। हेड टू हेड के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग दोस्तों colombo strikers की टीम काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम देखने को मिलेगी, लेकिन रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग दोस्तों यहां से दोनों टीमें 50-50 यहां पर परफॉर्मेंस कर रही है। बात करेंगे दोस्तों colombo strikers की फाइनल प्लेइंग 11 के बारे में कि कौन से खिलाड़ी को हम कैप्टन लगाएं, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में वाइस कैप्टन हो सकता है। तो ओपनिंग बैट्समैन दोस्तों आपको रहमतुल्लाह गुरबाज देखने को मिलेगा जिसका हाई सिलेक्शन है। मोहम्मद वसीम का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ दोस्तों यहां पर सैदाब खान का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा और यहां से पथिराना का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। बिनरू फ्रेंडो का लगभग 70% दोस्तों आज के मैच में आपको सिलेक्शन देखने को मिल सकता है। अब बात करेंगे ट्रम्प कार्ड खिलाड़ियों के बारे में। ग्लेन फिलिप्स दोस्तों आपकी टीम का ट्रम्प प्लेयर है, लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है, ऐड करके चलना है और इस खिलाड़ी के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो कंफर्म इस खिलाड़ी की आपको बैटिंग देखने को मिल जाएगी। बात करेंगे दोस्तों प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से कौन सा खिलाड़ी रिसेंट के मैचों में किस प्रकार का परफॉर्मेंस करके आ रहा है। ओपनिंग बैट्समैन दोस्तों रहमतुल्लाह गुरबाज रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप है, फिर 23 रन 57 रन नाबाद, उसके बाद 27 रन, फिर यहां से 36 रन का परफॉर्मेंस। हेड टू हेड में बिल्कुल दोस्तों ये खिलाड़ी फ्लॉप है। ग्राउंड पे 19 का एवरेज स्कोर है, LPL T20 format में 24 का एवरेज स्कोर है। उसके साथ दोस्तों एंजेलो परेरा रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप है, उसके बाद 11, 16, 34 रन नाबाद, उसके बाद 41 रन। लेकिन इस खिलाड़ी का जो हेड टू हेड परफॉर्मेंस है काफी बढ़िया है, अभी तक 2 ही मुकाबले खेले हैं, 105 रन बना चुका है, 52 का एवरेज स्कोर है। ग्राउंड पे दोस्तों 0 विकेट है और 10 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है, लेकिन LPL T20 में ओनली 26 का एवरेज स्कोर है। दोनों खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो विकेट कीपिंग में रहमतुल्लाह गुरबाज का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा। लेकिन एंजेलो परेरा की बात करें तो ये खिलाड़ी आपकी टीम में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी का काम करेगा, क्योंकि हेड टू हेड में 2 ही मुकाबले खेले हैं और दोनों मैचों में काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद वसीम की बात करेंगे, हाई सिलेक्शन में ये भी खिलाड़ी आपको देखने को मिलेगा। LPL के रिसेंट में 3 मुकाबले खेले हैं और तीनों मुकाबले इसी ग्राउंड पे खेले हैं। 50 का एवरेज स्कोर है, एक मैच में 35 रन नाबाद है, एक मैच में 50 रन और रिसेंट वाले मैच में ओनली 15 रन के साथ परफॉर्मेंस किया। हेड टू हेड में 32 रन इसके पास है, एक ही मुकाबला हेड टू हेड में खेला है। LPL T20 में टोटल 5 मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हैं, 37 का एवरेज स्कोर है और रिसेंट में दोस्तों लगभग काफी बढ़िया परफॉर्मेंस है और हाई सिलेक्शन में आपको देखने को मिल जाएगा।
ग्लेन फिलिप्स रिसेंट के लगातार मैचों में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस, रिसेंट में 15 रन, उसके बाद 31 रन नाबाद, 58 रन, उसके साथ 52 रन, फिर यहां से 70 रन। हेड टू हेड में 2 मुकाबले, टोटल 70 रन इसके पास है, 35 का एवरेज स्कोर, प्लस में 1 विकेट है। ग्राउंड पे दोस्तों हर मैच में ये खिलाड़ी नाबाद ही देखने को मिला है, 1 विकेट इसके पास LPL T20 format में है, 42 का एवरेज स्कोर है। रिसेंट की 3 इनिंग आपको इस पिच की देखने को मिल जाएगी। ग्लेन फिलिप्स दोस्तों आपका टीम का यूनिक कप्तान भी देखने को मिल सकता है। उसके साथ सदीरा समर विक्रमा जो कि रिसेंट के लगातार मैचों में दोस्तों फ्लॉप ही देखने को मिला है, एक मैच में हाईएस्ट 15 रन नाबाद बनाए हैं, बाकी के हर मैच में 10 से नीचे ही स्कोर इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। हेड टू हेड में 9 मुकाबले, 27 का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे 25 का एवरेज स्कोर, LPL T20 में 28 का एवरेज स्कोर। तिसारा परेरा ये खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। रिसेंट वाले मैच में 30 रन प्लस में 0 विकेट, उसके बाद फ्लॉप है, फिर 1 wicket, 13 run 0 wicket, 7 run plus में 0 विकेट। हेड टू हेड में 12 मुकाबले, टोटल 243 रन, 24 का एवरेज स्कोर, प्लस में 4 विकेट है। ग्राउंड पे 16 मुकाबले और 289 रन है, 26 का एवरेज स्कोर, प्लस में 6 विकेट। LPL T20 में 17 विकेट इसके पास है, 25 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। तिसारा परेरा दोस्तों आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल जाएगा। उसके साथ दोस्तों शहदाब खान की बात करेंगे, रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप था, सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन इसी खिलाड़ी का देखने को मिले था पिछले मैच में, और रिसेंट में दोस्तों फ्लॉप देखने को मिला। उसके बाद कंटिन्यू 2 मैचों में परफॉर्मेंस, हेड टू हेड में 2 मुकाबले 5 विकेट है, ग्राउंड पे दोस्तों 6 विकेट है। LPL T20 format के 8 मुकाबले खेले हैं, 16 विकेटों के साथ ये खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर चुका है। उसके बाद दोस्तों बात करें अगर ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी के बारे में, तो यहां से डुनित वेलालेगे आपकी टीम में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी का काम करेगा। रिसेंट के लगातार मैचों से परफॉर्मेंस है 2-2 विकेटों के साथ। हेड टू हेड में अभी तक इस खिलाड़ी ने 8 मुकाबले खेले हैं, 10 विकेट निकाल चुका है। ग्राउंड पे दोस्तों 8 विकेट है, 18 का एवरेज स्कोर बैटिंग से, 24 विकेट इसके पास LPL T20 format में है, 23 का एवरेज स्कोर दोस्तों इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। इस खिलाड़ी के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो कंटिन्यू 2 मुकाबलों में दोस्तों 2-2 विकेट इस खिलाड़ी ने निकाली हुई है। वेन्यू पे भी काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है, 11 मुकाबले खेल चुका है। उसके साथ दोस्तों लसित जो कि कंटिन्यू यहां से परफॉर्मेंस, 3 मुकाबले ग्राउंड पे खेले हैं और तीनों मैचों में एक एक विकेट इस खिलाड़ी को मिली है। LPL में भी 3 ही मुकाबले खेले हैं, 3 विकेटों के साथ परफॉर्मेंस कर चुका है। उसके साथ दोस्तों बिनरू फ्रेंडो लगातार परफॉर्मेंस तीनों मैचों से, ग्राउंड पे सबसे ज्यादा जो परफॉर्मेंस है वो दोस्तों आपको बिनरू फ्रेंडो का ही देखने को मिलेगा। हेड टू हेड में 4 विकेट, 24 विकेट इसके पास ग्राउंड पे है और 38 विकेट निकाल रखी है LPL T20 format में। उसके साथ दोस्तों फाइनल बॉलर यहां पर पथिराना जो कि head to head plus venue दोनों फॉर्मेट में काफी तगड़ा परफॉर्मेंस है। रिसेंट वाले मैच में भी 2 विकेट इस खिलाड़ी ने निकाली, उसके बाद 4 विकेट, फिर यहां पर 1 विकेट। हेड टू हेड में अभी तक 4 मुकाबले खेले हैं, 9 विकेट इसके पास है, 15 विकेट ग्राउंड पे है, 24 विकेट इसके पास LPL T20 format में है। तो ये दोस्तों फाइनली आपको colombo strikers के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, स्टार्टिंग के ओवर कौन सा बॉलर लेके आएगा, डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, उसके बारे में बात करें तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों यहां से बिनरू फ्रेंडो, तिसारा परेरा, लसिता, इसके आपको ओवर देखने को मिलेंगे। और डेथ में दोस्तों यहां से पथीराना, उसके साथ बिनरू फ्रेंडो, उसके साथ सैदाब खान, डिनुथ वेलालेगे, ये खिलाड़ी आपको डेथ में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। बेंच प्लेयरों की बात करेंगे जो कि इस टीम के पास टोटल 5 से 6 बेंच प्लेयर आपको देखने को मिलेंगे। टोटल दोस्तों 6 बेंच प्लेयर हैं। चमीका आपको देखने को मिल जाएगा, तकसीन अहमद है, चमीका करुणा रत्ने हैं, उसके साथ साथ दोस्तों यहां पर आपको भंडारा देखने को मिलेगा, डैनियल है, निपुण है। टोटल 6 खिलाड़ी हैं बेंच प्लेयर में। और यहां से कोई भी खिलाड़ी अगर फाइनली अपडेट होता है वो अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट से दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। इनका हेड टू हेड रिसेंट और वेन्यू रिकॉर्ड आपको देखने को यहां पर ही मिल जाएगा। उसके साथ दोस्तों बात करेंगे कैंडी फाल्कन की फाइनल प्लेइंग 11 के बारे में। इस टीम में आपको सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। फ्लिक्चर का हाई सिलेक्शन है, उसके साथ एंजेलो मैथ्यूज का हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा, वनिंदु हसरंगा का हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा, उसके साथ साथ मोहम्मद हसनैन का हाई सिलेक्शन है। लेकिन ट्रम्प कार्ड खिलाड़ियों की बात करें तो रमेश मेंडिस आपकी टीम का ट्रम्प प्लेयर है, दसुन सना का आपकी टीम का ट्रम्प प्लेयर देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों यहां पर आपकी टीम में कामनिंदु मेंडिस भी आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है। लगभग 2 से 3 ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि आज के ट्रम्प प्लेयर हैं और उनका बहुत ही लो सिलेक्शन देखने को मिलेगा। फ्लिक्चर का दोस्तों हाई सिलेक्शन है क्योंकि हेड टू हेड में सबसे जो ज्यादा परफॉर्मेंस है ओपनिंग बैट्समैन में वो आपको फ्लिक्चर का ही देखने को मिलेगा। रिसेंट वाले मैच में 60 रन, उसके बाद फ्लॉप है, फिर 69 रन प्लस में 1 wicket, 13 run, 50 run, head to head में 5 मुकाबले, 72 का एवरेज स्कोर है, टोटल 217 रन है, ग्राउंड पे 106 रन, 26 का एवरेज स्कोर, 35 का एवरेज स्कोर LPL T20 format में, प्लस में 1 विकेट निकाल रखी है। दिनेश चांदीमल रिसेंट में 12, 21, 32, 89 रन, उसके बाद 1 रन फ्लॉप है, हेड टू हेड में 3 मुकाबले, टोटल 60 रन इसके पास है, 20 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। ग्राउंड पे दोस्तों 31 का एवरेज स्कोर है, 34 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी के पास LPL T20 format में है। यहां से विकेट कीपर ऑप्शन की बात करें तो दिनेश चांदीमल को आप ट्राई करके चल सकते हो और लगभग दोस्तों इस खिलाड़ी की तरफ से 20 प्लस का स्कोर देखने को मिल जाएगा। उसके साथ मोहम्मद हारिस रिसेंट वाले मैच में 24, उसके बाद 30, फिर फ्लॉप है 25 रन, उसके बाद 0 रन, हेड टू हेड में 3 मुकाबले, टोटल 61 रन है, 20 का एवरेज स्कोर बैटिंग से, 31 का एवरेज स्कोर दोस्तों ग्राउंड पे है और LPL T20 format में 24 का एवरेज स्कोर है। मोहम्मद हारिस की बात करें तो रिसेंट के 2 मैचों में ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, एक मैच में 24 रन, एक मैच में 30 रन, फिर यहां से फ्लॉप है, फिर दोस्तों 25 रन का परफॉर्मेंस है। विकेट कीपर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। उसके साथ दोस्तों ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी कामनिंदु मेंडिस रिसेंट वाले मैच में 51 रन नाबाद प्लस में 0 विकेट, उसके बाद फ्लॉप है, फिर 4 रन 0 विकेट, 65 रन नाबाद, 10 run 36 run. Head to head में अभी तक 9 मुकाबले खेले हैं, 153 रन है, 17 का एवरेज स्कोर, प्लस में 3 विकेट है। ग्राउंड पे दोस्तों 8 विकेट है, 24 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है, 9 विकेट इसके पास LPL T20 format में है, 24 का एवरेज स्कोर अभी तक इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। ये खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है, बहुत ही लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी देखने को मिलेगा। उसके साथ दोस्तों एंजेलो मैथ्यूज की बात करेंगे, जो कि CVC में एक यूनिक कप्तान हो सकता है, क्योंकि ये खिलाड़ी बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस करके देगा, प्लस में बैटिंग से भी परफॉर्मेंस करके देगा। रिसेंट वाले मैच में 44 रन नाबाद प्लस में 0 विकेट, 11 रन 2 विकेट, 29 रन 29 रन नाबाद, उसके बाद 25 रन। हर मैच में दोस्तों ये खिलाड़ी ड्रीम टीम में देखने को मिला है। हेड टू हेड में 4 मुकाबले 2 विकेट है, 7 विकेट इसके पास ग्राउंड पे है, 30 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है, 14 विकेट अभी तक LPL T20 format में निकाली है, 30 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। उसके साथ दसुन सनाका रिसेंट में 3 विकेट, उसके बाद 2 रन 1 विकेट, फिर फ्लॉप है, फिर 3 wicket, 9 run 0 wicket, 0 run 1 wicket. Head to head में दोस्तों 10 मुकाबले 200 रन है, 20 का एवरेज स्कोर प्लस में 3 विकेट है, ग्राउंड पे 10 विकेट है, 14 का एवरेज स्कोर है। LPL T20 format में 22 विकेटें निकाल चुका है, 24 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टोटल बैटिंग से है। ये दोनों खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेंगे, यूनिक कैप्टनसी में देखने को मिल सकते हैं, यूनिक वॉइस कैप्टनसी में देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि दोनों खिलाड़ियों का लो सिलेक्शन है कैप्टन प्लस वॉइस कैप्टनसी में। उसके साथ वनिंदु हसरंगा, जो कि रिसेंट के लगातार मैचों में काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस है, हर मैच में दोस्तों इस खिलाड़ी के पास विकेटें हैं। हेड टू हेड में 11 मैच खेले हैं, 15 विकेट है, रिसेंट में 25 रन प्लस में 4 विकेट, 2 रन नाबाद 2 विकेट, 1 विकेट है, फिर फ्लॉप है, 65 रन नाबाद प्लस में 1 विकेट। हेड टू हेड में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस है, ग्राउंड पे भी 27 विकेट निकाल चुका है, 18 का average score. LPL T20 format में 68 विकेट है और 23 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टोटल। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अगले खिलाड़ी के बारे में, चतुरंगा डिसिल्वा। रिसेंट वाले मैच में 1 विकेट, उसके साथ 3 रन प्लस में 1 विकेट, फिर यहां पर 3 विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया, फिर 14 रन प्लस में 4 विकेट, उसके बाद फिर से 2 विकेट है, यानी कि रिसेंट के परफॉर्मेंस में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस किया हुआ है। ये खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा और लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है। पिक करके चलना है, मिनी ग्रैंड लीग टीम हो या फिर दोस्तों स्मॉल लीग टीम हो। हेड टू हेड में अभी तक 5 मुकाबले खेले हैं, 3 विकेट है, लेकिन ग्राउंड पे काफी बढ़िया परफॉर्मेंस है, 11 मैचों में 12 विकेट। LPL T20 format में 17 विकेट इसके पास है। टोटल 24 मुकाबले अभी तक इस खिलाड़ी ने LPL T20 format के खेले हुए हैं। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं रमेश मेंडिस के बारे में, जो कि रिसेंट वाले मैच में 0 विकेट, उसके बाद 5 रन नाबाद, 28 रन 0 विकेट, फिर यहां पर 2 विकेट, 10 रन प्लस में 0 wicket, head to head में 3 मुकाबले 2 विकेट है, ग्राउंड पे 7 विकेट है, LPL T20 format में 16 विकेट अभी तक इस बॉलर ने निकाली है 27 मैचों में। ये भी दोस्तों ऑलराउंडर ऑप्शन देखने को मिलेगा, या तो दोस्तों ये खिलाड़ी आपको बिल्कुल फ्लॉप देखने को मिलेगा या फिर 2 विकेटों के साथ परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिल सकता है। उसके साथ दोस्तों गोम जो कि रिसेंट के 2 मैचों में बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं है, लगभग फ्लॉप ही है। इस खिलाड़ी को आप अवॉइड ही करके चलना, ड्रॉप ही करके चलना अपनी फाइनल फैंटेसी टीमों में। उसके साथ दोस्तों फाइनल बॉलर यहां से मोहम्मद हसनैन जो कि कंटिन्यू 3 मैचों से एक एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस करके आ रहा है। हेड टू हेड में अभी तक दोस्तों इस खिलाड़ी ने 2 मुकाबले खेले हैं, 2 विकेट है, ग्राउंड पे 7 विकेट है, LPL T20 format में 9 मैचेस खेले हैं, 9 विकेट के साथ दोस्तों ये खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर चुका है। तो ये दोस्तों फाइनली आपको कैंडी फाल्कन के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। उसके साथ साथ दोस्तों बात करें अगर इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों यहां से एंजेलो मैथ्यूज के देखने को मिलेंगे, मोहम्मद हसनैन के, दसुन सनाका के, और डेथ में दोस्तों यहां पर आपको चतुरंगा डिसल्वा के देखने को मिलेंगे, वनिंदु हसरंगा है, मोहम्मद हसनैन है और दसुन सनाका है। ये 4 बॉलर हैं जो कि दोस्तों डेथ में बॉलिंग करवाएंगे। ऊपर के 3 बॉलर हैं जो कि स्टार्टिंग के ओवर करवाते हुए नजर आएंगे। तो यहां से दोस्तों मोहम्मद हसनैन की बात करें तो कंटिन्यू ये खिलाड़ी एक एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस करके आ रहा है, यानी कि एक विकेट आपको ये बॉलर जरूर निकाल के देगा। उसके साथ दोस्तों बेंच प्लेयरों की बात करें, टोटल 6 बेंच प्लेयर हैं, सूर्यफुल इस्लाम, कुशन रंजीता, दुष्मंता चमीरा। तो इनमें से दोस्तों 3 बॉलर हैं। कोई भी खिलाड़ी अगर फाइनली बॉलिंग सेक्शन में अपडेट होता है वो अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। दुष्मंता चमीरा ने 2 ही मुकाबले खेले हैं, हेड टू हेड में 4 विकेट के साथ परफॉर्मेंस कर चुका है, 9 मुकाबले दोस्तों ग्राउंड पे खेले हैं, 12 विकेट इसके पास है। उसके साथ दोस्तों बात करेंगे फैंटेसी के हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ियों के बारे में कि आज के मैच में सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन कौन से बॉलर का होगा, कौन से बैटिंग ऑर्डर का होगा, कौन से विकेट कीपर का होगा। तो हाई सिलेक्शन में दोस्तों यहां से रहमतुल्लाह गुरबाज, उसके साथ सैदाब खान, डुनित वेलालेगे और पथिराना। इधर से दोस्तों Fletcher, Angelo Mathews, Dasun Shanaka, Wanindu Hasaranga, total 8 खिलाड़ी हैं जिनका फैंटेसी में सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दोस्तों मोहम्मद वसीम, बिनरू फ्रेंडो, इधर से दोस्तों कामनिंदु मेंडिस और चतुरंगा डिसल्वा। ये टोटल 4 खिलाड़ी हैं जिनका फैंटेसी में सबसे कम लो सिलेक्शन देखने को मिलेगा। और इन 4 के 4 खिलाड़ियों को दोस्तों आप अपनी फाइनल फैंटेसी टीम में जरूर पिक करना, क्योंकि ये खिलाड़ी दोस्तों बहुत ही लो सिलेक्शन में देखने को मिलेंगे और आज के मैच में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाले हैं। तो अभी तक दोस्तों अगर आपने My11Circle application को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहां पर दोस्तों My11Circle application लेके आया है आपके लिए जबरदस्त ऑफर। 1 रुपए में आप ग्रैंड लीग खेल सकते हो, 1 रुपए में आप आईफोन 15 विन कर सकते हो। तो मैच से पहले दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आज ही डाउनलोड करें My11Circle application और इस पे बनाएं अपनी फाइनल फैंटेसी टीम, क्योंकि इसके साथ साथ दोस्तों My11Circle application दे रही है 20% एक्स्ट्रा कैश। अगर दोस्तों यहां पर आप पहली बार डिपॉजिट करते हो तो यानी कि 200 रुपए डाले तो 240, 500 डाले तो 600, 1000 डाले तो 1200 रुपए देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको 1500 रुपए का welcome bonus भी देखने को मिलेगा अगर आपने पहली बार रजिस्टर किया है तो। फटाफट से दोस्तों My11Circle application को डाउनलोड करें, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। बात करेंगे मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीमों के बारे में। तो नंबर 1 की यूनिक ग्रैंड लीग टीम की बात करूं तो यहां पर दोस्तों आपको लगभग सेफ कैप्टन वॉइस कैप्टन देखने को मिलेगा। वरिंदु हसरंगा कैप्टन है, वॉइस कैप्टनसी में सैदाब खान है और यहां से दसुन सनाका, एंजेलो मैथ्यूज और रमेश मेंडिस, ग्लैन फिलिप्स, उसके साथ साथ पथीराना, बिनरू फ्रेंडो है, फिर मोहम्मद वसीम, रहमतुल्लाह गुरबाज और फ्लिक्चर। ये नंबर 1 की फाइनल फैंटेसी टीम देखने को मिलेगी। सेकंड टीम में दोस्तों मैंने यहां पर ड्रॉप किया है ओनली रमेश मेंडिस को। इसकी जगह आपको यहां पर मैंने जो पिक किया है कामनिंदु मेंडिस, जो कि आज के मैच का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है। अगर बात करें दोस्तों ट्रम्प प्लेयरों की, तो एक तो दोस्तों आपकी टीम में कामनिंदु मेंडिस आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है, चतुरंगा डिसल्वा आपकी टीम का ट्रम्प प्लेयर है, क्योंकि ये दोनों खिलाड़ी आपकी टीम में सबसे ज्यादा परफॉर्मेंस करने वाले हैं। अगर बात करें दोस्तों सेफ कैप्टन वॉइस कैप्टनसी की, तो ये दोनों आपकी टीम में सेफ सीवीसी है। थोड़ा सा रिस्की जाना चाहते हो तो यहां से सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो, या फिर दोस्तों एंजेलो मैथ्यूज के साथ आप दसुन सनाका को सीवीसी में ट्राई करके चल सकते हो। अगर दोस्तों हाई स्कोर देखने को मिलेगा, 200 प्लस का स्कोर जाता है, तो यहां से फ्लिक्चर की तरफ से 70-80 रन की पारी आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी दोस्तों फैंटेसी टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।